हेलो एवरीवन, मैं Vartika स्वागत करती हूँ अपने चैनल पे। I hope आप सब अच्छे होंगे। तो ये NIOS समरी की नेक्स्ट क्लास है। NIOS की जो डीएलएड की बुक होती हैं वो बेसिक बुक्स हैं, मतलब वहाँ से आपके मैक्सिमम टीचिंग एग्जाम में क्वेश्चन सीधे सीधे मिल ही जाएंगे। ठीक है, तो डी टी प्लस बी के लिए तो ये वीडियो इंपॉर्टेंट है ही है। उसके अलावा अगर आप Bihar Supertet की कर रहे हैं या किसी अदर टीचिंग एग्जाम की कर रहे हैं तो उसके लिए भी आप ये सीरीज़ देख सकते हो। उसमें मैंने पहले वाली जो वीडियोस अपलोड की हैं उसकी पूरी प्लेलिस्ट बनी हुई है, तो आप उससे देख सकते हो। तो आज हम लोग पढ़ेंगे 502 कोर्स का यूनिट 5 एंड 6, दो यूनिट हम लोग पढ़ने वाले हैं। और एक और बात, इससे पहले मैंने 501 एंड 506 कंप्लीट करा दी है, तो वो वीडियो ज़रूर देख लीजिएगा। अच्छा, एक इशू और रहता है कि काफ़ी लोगों के ऐसे कमेंट आ जाते हैं कि मैम इसका आंसर ये होना था या फिर इसकी स्थापना अब हुई थी, तो उनको मैं बता देती हूँ कि एक बार अगर आप लोगों को डाउट लगता है तो आप NIOS की जो इंग्लिश पीडीएफ है ना उनको ज़रूर देखा करें, क्योंकि हिंदी वाले में काफ़ी मिस्टेक दिख जाती हैं और इंग्लिश वाली आ, मतलब एक सही बुक मानी गई है, तो इसीलिए इंग्लिश वाले से या फिर आप गूगल सर्च भी कर सकते हो। तब फिर आ, मैं वैसे कोशिश करती हूँ कि मैं एकदम सही कंटेंट प्रोवाइड करूँ, तो अगर थोड़ी बहुत हो भी जाती है तो मैं पिन कर दूँगी, वैसे अभी तक नहीं हुई है, तो थोड़ा सा इस पर ध्यान दीजिएगा। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इस चैप्टर का नाम है क्लास रूम का प्रोसेस का मैनेजमेंट, यानी कि क्लासरूम में जो मैनेजमेंट ऑफ क्लासरूम, क्लासरूम में कैसे मैनेजमेंट होगा। तो अच्छा, इस ये दोनों यूनिट बहुत एकदम यूजुअल सी हैं, मतलब आपको ये सारी बातें पता ही होंगी कि क्लासरूम में का जो भौतिक वातावरण है वो अच्छा होना चाहिए, मतलब बिल्डिंग विल्डिंग सही बनी होनी चाहिए, टॉयलेट की व्यवस्था होनी चाहिए, वहाँ पे एक कॉर्नर होना चाहिए टीएलएम का। ठीक है, यूनिट 5 में अच्छा हम ये पढ़ेंगे यूनिट 6 टीएलएम को लेकर के। तो मेरे नोट्स में या जो मैं आज बताऊँगी उसमें कुछ एक्स्ट्रा बातें होंगी जो कि जनरली नहीं पता होती हैं, फैक्ट वाली बातें होंगी। अदरवाइज जो पता होती हैं कि हमको क्लासरूम का मैनेजमेंट क्यों करना है ताकि बच्चे फियर फ्री हो करके सीख सकें और मतलब डाइवर्ज होकर विभिन्नता के साथ सीख सकें, उनको फ्रेंडली माहौल दिया जा सके। तो इस तरीके से ये सारी बातें हमको जनरली पता ही होती हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे सबसे पहले है हमारा लर्नर फ्रेंडली इन्वायरमेंट, यानी कि अध्येता स्नेही वातावरण का सृजन। कैसा होता है, मतलब ऐसे लर्नर फ्रेंडली इन्वायरमेंट कैसे बनेगा क्लासरूम का। तो इस यहाँ पे क्लासरूम के मैनेजमेंट के अकॉर्डिंग क्लास क्लासेस जो होती हैं वो तीन टाइप्स बताए गए हैं। क्लासेस के तीन टाइप्स कौन कौन से हैं? पहला दुष्क्रिया क्लास। तो दुष्क्रिया क्लास में क्या होता है कि इसमें शोर बहुत होता है और जो अधिगम होता है मतलब लर्निंग होती है वो बहुत कम हो पाती है, क्योंकि मैक्सिमम टाइम टीचर का क्लास को कंट्रोल करने में ही निकल जाता है। सेकेंड जो क्लास है वो है पर्याप्त क्लास, यानी कि एडुकेट क्लासेस क्लासरूम। इसमें अन, कुछ अनुशासन होता है और कुछ जो आ, कर, अनुशासन हो भी पाता है वो टीचर के प्रयत्न से ही हो पाता है। तो इसमें कभी कभी अधिगम हो जाएगा, इसमें अधिगम बहुत कम होता है, इसमें कभी कभी अधिगम होता है। अब थर्ड है व्यवस्थित क्लास, यानी कि ऑर्डरली क्लासरूम। ये जो ऑर्डरली क्लासरूम होते हैं इसके दो टाइप बताए गए, एक तो रिस्ट्रिक्टिव, एक होता है इनेबलिंग, यानी कि नियंत्रित, ऐसा नियंत्रित कि उसमें पूरा कंट्रोल टीचर के पास होता है और टीचर सख्ती से नियमों का पालन करवाता है, टीचर की ये ड्यूटी मानी गई है। ठीक है, इनमें अधिगम होता है। और सेकंड है मित्रतापूर्ण, यानी कि इनेबलिंग वाला, ये बहुत अच्छा माना गया क्योंकि इसमें adhigam vidhiya बच्चों के अकॉर्डिंग जो learning method है उनका यूज़ किया जाता है, अनुदेशात्मक विधियों का यूज़ किया जाता है, यानी इंस्ट्रक्शनल मेथड का यूज़ किया जाता है और कंटेंट को मीनिंगफुल बनाने पे जोर दिया जाता है। अब आप कमेंट करके बताइएगा कि इससे पहले मैंने आपको एक इंस्ट्रक्शनल जो मेथड होते हैं, अप्रोच होते हैं, उनके बारे में बताया था, जिसमें एक व्याख्यान विधि थी, बाकी की दो कौन सी विधियाँ थी वो कमेंट करके बताइएगा। और सेकंड मैंने बताया था लर्नर सेंटर जो मेथड होते हैं उनमें भी मैंने चार बताई थी मेथड बताए हैं इससे पहले वाली वीडियोज़ में, तो उनको कमेंट करिएगा, ठीक है। अब नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट पॉइंट हमारा, किसी भी क्लास में दो रिलेशन बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। एक होता है अध्यापक विद्यार्थी का, एक होता है विद्यार्थी विद्यार्थी का, मतलब टीचर स्टूडेंट का भी रिलेशन बहुत इंपॉर्टेंट है और स्टूडेंट स्टूडेंट का भी रिलेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। अब आता है नेक्स्ट जो हम लोग पढ़ेंगे मैनेजमेंट, ऐसा क्लासरूम जो इंडिविजुअलाइज लर्निंग करवाता हो, मतलब व्यक्तिगत तौर पर जहाँ लर्निंग होती है, एक एक बच्चे पर ध्यान दिया जाता है, उसको सेल्फ पेस्ड लर्निंग भी कहते हैं। तो इनमें क्या मैनेजमेंट होना ज़रूरी है, ऐसी क्लासेस में क्या होना ज़रूरी है, ऐसी क्लासेस में टेक्नोलॉजिकल डिवाइसेस का होना ज़रूरी है, ताकि हर बच्चे के अकॉर्डिंग, जैसे मान लीजिए कोई, कोई स्पेशल चिल्ड्रन है तो उसके लिए उसके अकॉर्डिंग वहाँ पे आ, आ, वो ऑडियो बुक की व्यवस्था होनी चाहिए, है ना, और मोटे अक्षर वाली बुक की व्यवस्था होनी चाहिए। तो ये सारी चीज़ें, या फिर ऑडियो बुक जो आती है उसकी व्यवस्था होनी चाहिए। तो टेक्निकल डिवाइसेस होनी चाहिए। सी ए एल कैल क्या है, तो कंप्यूटर असिस्टेड लर्निंग, यानी कंप्यूटर द्वारा लर्निंग कराई जानी चाहिए। टेक्स्ट बुक के साथ गाइड एंड वर्क बुक भी होता है इसमें, और सिम भी होता है। सिम का मतलब होता है सेल्फ इंस्ट्रक्शनल मटीरियल। इसी टेक्स्ट बुक में ही बात की गई, टेक्स्ट बुक में निर्देशन के लिए जो मटीरियल होता है, निर्देश के लिए मटीरियल होता है, वो टेक, ये टेक्स्ट बुक के रेफरेंस में बात की गई थी, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें होती हैं। And last one is assignment in classroom. Classroom में असाइनमेंट दिया जाता है। अब क्लासरूम में जब ऐसी क्लासेस में हर एक बच्चे को इंडिविजुअलाइज असाइनमेंट दिया जाता है तो वो बच्चे क्या करेंगे, सबसे पहले उन बच्चों को यही पता होना चाहिए कि वो असाइनमेंट किस बारे में है, तो उनको पहले समझाया जाए, ठीक है। फिर उनको हेल्प भी की जा सकती है उस एक्टिविटी को करने में। फिर उन ये फीडबैक भी हमको इमीडिएट देना है, अगर उन्होंने उनका इवेलुएट करना है देन फीडबैक भी हमको देना होता है। तो ये सारे पॉइंट हो जाते हैं। अब नेक्स्ट हम पढ़ेंगे कि ग्रुप लर्निंग का मैनेजमेंट कैसा होता है। जो ग्रुप वाली लर्निंग होती है, जहाँ पे ग्रुप बनाए जाते हैं ऐसे क्लासेस में, तो उनमें लर्निंग कैसे होती है। तो एक चीज़ यहाँ पे जो व्यक्तिगत वाली हमने पढ़ी, यहाँ पे एक मिसिंग ये होता है कि बच्चे ज़्यादा से ज़्यादा कम्युनिकेट नहीं कर पाते, क्योंकि वो सेल्फ लर्निंग पे फोकस किया जाता है इसमें। तो इसमें जैसे मान लीजिए जो कम्युनिकेट करके अपने विचारों को रखना है, दूसरे विचारों को सुनना है, समझना है, वो इस वाली लर्निंग में नहीं हो पाता। तो किस में होगा, ग्रुप वाले में हो जाएगा। तो ग्रुप लर्निंग में, ग्रुप लर्निंग को सबसे ज़्यादा फोकस किया है कार्ल रॉजर्स ने। नाइनटीन सिक्सटीज़ में इन्होंने बहुत फोकस किया था ग्रुप लर्निंग पे, ठीक है। तो अब यहाँ पे इससे होता क्या है, ग्रुप लर्निंग से सोशल फीलिंग की भावना का विकास होता है, मतलब सॉरी सामाजिक भावना का विकास होता है, और मुक्त मस्तिष्क की भावना, मतलब जैसे होता है क्या फ्री माइंडसेट की फीलिंग का विकास होता है। अदर्स पॉइंट ऑफ व्यू सुनने के लिए आप तैयार हो पाओगे, बच्चे तैयार हो जाते हैं कि दूसरा क्या, ऐसे ग्रुप है, ग्रुप में एक दूसरा बच्चा क्या सोच रहा है, मतलब डाइवर्स थिंकिंग होती है वहाँ पे कि एक ये सोच रहा है, इसका पॉइंट ऑफ व्यू ये है इस टॉपिक को लेकर के, और कम्युनिकेशन स्किल तो डेवलप होती होती है, ठीक है। अब आता है इसी ग्रुप वाली लर्निंग में नेक्स्ट पॉइंट है कि इसमें गलतियों को आसानी से पकड़ा जा सकता है और तुरंत सुधारा जा सकता है, मतलब ये विशेषता है ये ग्रुप लर्निंग की। और एक ग्रुप में मैक्सिमम कितने सदस्य हो सकते हैं, तो ग्रुप हमेशा छोटे ही बनाने हैं, ठीक है। ऐसा कुछ भी ऑप्शन आता है कि ग्रुप कैसे होने चाहिए, तो ग्रुप कभी भी बड़े नहीं बने होने चाहिए। ग्रुप में चार से छः सदस्य हो सकते हैं या फिर तीन से पाँच भी, जैसे लास्ट वाली क्लास में तीन से पाँच हम लोगों ने पढ़ा था, तो वही चार से छः या तीन से पाँच ऑप्शन आता है तो चूज़ कर सकते हो। और हर एक ग्रुप का एक नेता होना चाहिए, एक लीडर होना चाहिए, लेकिन एक लीडर हमेशा नहीं मेंटेन रखना है, मतलब वो लीडर की जो स्थिति है वो हमेशा चेंज होती रहेगी। अब कभी इसको मिल गया, कभी इसको मिल गया, कभी इसको मिल गया, ऐसे करके उनकी कार्यों के अनुसार वो चेंज होते रहेंगे। इसमें वैकल्पिक विचारों का सृजन होता है। वही मैंने बताया कि डिफरेंट पॉइंट ऑफ व्यू होते हैं, तो जो अल्टरनेटिव थॉट्स होते हैं उनका निर्माण होता है। अब ग्रुप के जो ग्रुप लर्निंग है उसमें अध्यापक के तीन मुख्य कार्य होते हैं। तीन मेन जो वर्क होता है वो ये होता है कि समूह का, पहली बात तो समूह का निर्माण ही करना कि कौन से बच्चे आप लोग हैं, ठीक है, उनका निर्माण करना, और उसके बाद समूह में संप्रेषण की सुविधा देना कि बच्चे व्यक्त कर सके अपनी बातों को, वो भी मतलब बहुत रिस्ट्रिक्ट नहीं रखना है, उनको मौके दिए जाने चाहिए। समूह में अधिगम परिणामों को समेकित करना, मतलब जो ग्रुप में जो रिज़ल्ट निकल रहा है, ग्रुप वाइज जो रिज़ल्ट निकल रहा है उसको कंसोलिडेट करना, यानी कि उसको आप कह सकते हो संरचित करना, ठीक है। तो इस तरीके से ये तीन मेन कार्य हैं, इनको ध्यान रखिएगा। यहाँ से ऐसा भी क्वेश्चन बन के आ सकता है कि मान लीजिए कौन सा समूह लर्निंग के लिए या ग्रुप लर्निंग के लिए कौन सा टीचर का कार्य नहीं है या है, तो ये तीन ही हो, तीन इंपॉर्टेंट है, इनको याद रखिएगा। अब ग्रुप के बारे में पढ़ेंगे। ग्रुप कितने टाइप के होते हैं? चार प्रकार के होते हैं। पहला है होमोजीनियस। होमोजीनियस नाम से पता चल रहा है कि समरूप, एक ही तरीके के बच्चे हैं। अब एक ही तरीके के बच्चे हैं मतलब आ, ये ग्रुप बना है तो मान लीजिए ये ग्रुप पूरा आ, जो अबव एवरेज है, औसत से ऊपर वाले बच्चे हैं, जीनियस जिनको कहते हैं, तो उनकी योग्यता के अकॉर्डिंग बना है। ये एवरेज वाले बच्चों का ग्रुप था और ये आपका जो ग्रुप था ये बिलो एवरेज वाले बच्चों का था। तो इस तरीके से इससे होता क्या है कि मान लीजिए कोई पढ़ने में बहुत अच्छा है और कोई पढ़ने में वीक है, तो वो एक दूसरे को डिस्टर्ब नहीं करेंगे। लेकिन इसमें एक कमी ये भी है कि इससे हम आ, क्लास को बांट देते हैं कि ये कमज़ोर है, कमज़ोरी उनको उनकी कमज़ोरी की से अवगत करा देते हैं, तो वो चीज़ यहाँ पे गलत हो जाता है। ग्रुपिंग बाई इंटरेस्ट, इसमें उनकी इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग। अब जो नेक्स्ट लर्निंग है वो है ग्रुपिंग बाय इंटरेस्ट, मतलब रुचि के अनुसार ग्रुप बना देना। तो इसमें होता है कि मान लीजिए एक क्लास में बहुत सारी एक्टिविटी करानी है, ड्राइंग है, क्ले मॉडलिंग है, ग्लास पेंटिंग है, ऐसे करके मतलब डिफरेंट टाइप की एक्टिविटी करानी है तो होगा क्या कि अब बच्चों के इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग उनको उस ग्रुप में रखा जाएगा। अब इसके कुछ फ़ायदे भी हैं, कुछ नुकसान भी हैं। फ़ायदे ये हैं कि इससे क्या होगा कि वो साथ में मिल कर के, ये एक ही इंटरेस्ट वाले बच्चे हैं तो साथ में मिल के अच्छा काम कर लेंगे। लेकिन अगर आ, कमी इसकी ये होती है कि इसमें क्या होता है कि बच्चों का जो इंटरेस्ट है वो केवल एक ही दो क्षेत्र तक सीमित रह जाता है, मतलब लिमिटेड हो जाता है उनका क्राइटेरिया। इसीलिए वो क्या करते हैं, वो उनको पता है कि मेरा इंटरेस्ट इसमें है तो उस टॉपिक को, उस क्रियाकलाप को रट कर याद कर लेते हैं। तो ये इसका डिसएडवांटेज है। अब हम जानेंगे थर्ड जो ग्रुपिंग होती है, grouping by student choice, student की इच्छा अनुसार उनकी ग्रुपिंग कर देना। तो यहाँ पे उनको अब इस वाले ग्रुपिंग में क्या होगा कि बच्चा अपनी इच्छा अनुसार, जैसे उसको ग्रुप में ऑब्वियसली अगर जैसे मैं होती तो मैं क्या करती, मैं अपनी फ्रेंड को चाहूँगी ना अपने ग्रुप में। जनरली सभी चाहते हैं कि मेरे फ्रेंड सारे आ, मेरे ग्रुप में ही आ जाएँ। तो इससे होगा क्या, इससे क्लास का थोड़ा कहीं ना कहीं डिसिप्लिन गड़बड़ होगा, क्योंकि वो बात करेंगे या फिर गपशप करने लगेंगे। ऐसे ना उनका चुनाव की स्वतंत्रता तो रहेगी, लेकिन उसका जो क्रियाकलाप, जो एक्टिविटी का रिजल्ट है वो एक तरीके से नल हो जाएगा, ठीक है, तो शून्य हो जाएगा। तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा कि यहाँ पे अच्छी कुछ, देखिए हर एक ग्रुप के कुछ फ़ायदे भी हैं, कुछ नुकसान भी हैं। अब लास्ट है हेट्रोजीनियस। हेट्रोजीनियस में क्या होता है, विषम योग्यता, मतलब विषम का मतलब जैसे जस्ट अपोजिट, पहले वाले का जस्ट अपोजिट, इसमें सबको मिक्स कर दिया। तो एक अबव एवरेज है, औसत से ऊपर वाला, औसत औसत वर्ग का बच्चा है, और एक है बिलो एवरेज का। तो ऐसे करके मतलब कई सारे डिफरेंट टाइप के बच्चों को हमने इसमें रख दिया इस ग्रुप में। तो इसका ये क्या होगा, तो इस विधि का नुकसान क्या होता है, इस विधि का नुकसान ये होता है कि जो मेधावी बच्चे होते हैं, जो मतलब इंटेलिजेंट होते हैं, वो जल्दी सीख लेंगे, और जल्दी सीख लेंगे और जो कमज़ोर है वो धीरे धीरे सीखेगा, तो कहीं ना कहीं वो उस प्रोग्रेस में, उस एक्टिविटी में कहीं ना कहीं वो बाधा पैदा करेंगे। तो ये एक इसका डिसएडवांटेज होता है। अदरवाइज़ होमोजीनियस में जो कमी थी वो यहाँ पे कम हो जाती है, सही हो जाती है कि बच्चों को अलगाव नहीं महसूस होता है कि हम बिलो एवरेज हैं, ऐसा कुछ। आर टी दो हज़ार नौ, ठीक है, तो R T right to education 2009 आ, ये कब लागू हुआ था कमेंट करके बताइएगा, ठीक है। अब इसके ऊपर मैंने कंप्लीट वीडियो बनाई थी जिसमें हमारे 38 जो सेक्शंस हैं, धाराएं हैं इसको लेकर के आर टी में, उनके बारे में डिटेल वीडियो डिस्क्रिप्शन में है, आप देख लीजिएगा। अब यहाँ पे इन्होंने बताया कि वन टू फिफ्थ के लिए कितने आवर्स, कितने घंटे दिए जाते हैं, तो 800 घंटे पर ईयर सालाना किसी भी एकेडमिक ईयर में, और सिक्स टू एट्थ के लिए 1000 इंस्ट्रक्शनल आवर अनुदेशात्मक घंटे जो कि एकेडमिक ईयर में दिए जाते हैं। तो ये दोनों पॉइंट याद रखिएगा, अदरवाइज उस वीडियो में आपको कंप्लीट मिल जाएगा। अब हम देखते हैं सीटिंग अरेंजमेंट। किसी सीटिंग अरेंजमेंट का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। देखिए सीटिंग अरेंजमेंट का स्थान, जो स्कूल का स्थान है वो भी बहुत अच्छी जगह पे हो तो ज़्यादा अच्छा रहता है। अब यहाँ पे क्लासेस में, आ, क्लास में अगर सीटिंग अरेंजमेंट होगा तो उससे उसका भी बहुत इंपैक्ट पड़ता है। जैसे लीनियर रो हो जाती है, सेमी सर्कुलर हो जाता है, सर्कुल हो जाता है, फेस टू फेस। ये चार पांच तरीके के जो सीटिंग अरेंजमेंट होते हैं वो क्लास में जनरली देखने को मिलते हैं। तो अच्छा कौन सा होता है, तो अच्छा कौन सा है मैंने अभी लास्ट में बनाया हुआ है डायग्राम, वो देख लीजिएगा। तो यहाँ पे दिक्कत ये होती है कि मान लीजिए अगर हम लोग का जो ट्रेडिशनल मेथड होता है तो यहाँ टीचर होता था और ऐसे करके इधर लड़कों वाली रो रहती थी और इधर साइड पे लड़कियों वाली रो रहती थी, बीच का थोड़ा सा स्पेस रहता था, ऐसे करके ना। तो ये थोड़ा सा ट्रेडिशनल मेथड होता है, इसको अच्छा नहीं माना गया क्योंकि अगर टीचर पढ़ाएगा तो आगे वाले बच्चे तो फोकस कर लेंगे, लेकिन जो पीछे बच्चे बैठे हुए हैं उन पे इतना ध्यान नहीं जा पाता है या फिर वो उतना ध्यान वो पढ़ाई में या लर्निंग उनकी उतनी अच्छे से नहीं हो पाती है। तो यहाँ पे डिफरेंट टाइप के अरेंजमेंट होते हैं। इससे पहले शायद मैंने फाइव ज़ीरो सिक्स में बताया भी था कि स्पेशली जो एबल्ड बच्चे होते हैं, जो स्पेशल ग्रुप के बच्चे होते हैं, उनके लिए यू शेप की जो सीटिंग अरेंजमेंट है वो होना चाहिए या फिर वाई से शेप का सीटिंग अरेंजमेंट होना चाहिए। तो ये दो शेप उस वाली क्लासेस में थे। अब यहाँ पे भी हम हम लोग जानेंगे जो यू शेप है उसी को हम सेमी सर्कल अरेंजमेंट बोलते हैं। अच्छा, इस चैप्टर में आर टी दो हज़ार नौ से रिलेटेड जो टीचर के दायित्व होते हैं, ड्यूटीज़ हैं, उनके बारे में जिक्र किया गया है। तो उसको मैंने देखिए क्या ड्यूटी होगी टीचर की, सेक्शन ट्वेंटी फोर में पहली बात आता है आर टी की धारा चौबीस में टीचर के दायित्वों का वर्णन है। अब टी, तो टीचर की क्या-क्या ड्यूटीज़ होती हैं, तो ये अगर डिटेल में वहाँ दे रखा है, लेकिन मेरे हिसाब से आपको सेक्शन ट्वेंटी फोर याद रखना चाहिए क्योंकि आप जनरली वहाँ से निकाल लोगे कि कौन-कौन सी ड्यूटीज़, कुछ भी गलत तो करेंगे नहीं। तो ड्यूटीज़ में क्या आ जाएगा, जैसे विद्यालय में उपस्थित होना, समय से खुद आ जाना, ठीक है, समय का पालन करना, समय जो करिकुलम है उसको समय से कंप्लीट कराना, जो पाठ्यक्रम है उसको समय से कंप्लीट कराना, हर एक बच्चे पे ध्यान देना, ठीक है, माता-पिता और जो गार्जियन है उनके साथ रेगुलर बैठ जो मीटिंग्स होती हैं उनको व्यवस्थित करना, उनको करवाना। तो ये सारी चीज़ें किसके दायित्व हैं, ये सारे टीचर्स के ड्यूटी हो जाती है, टीचर के दायित्व हो जाते हैं। तो आर्टिकल ट्वेंटी फोर में। अब आर्टिकल जो ट्वेंटी एट है यानी सेक्शन ट्वेंटी एट है उसमें प्राइवेट ट्यूशन पर रोक की बात की गई है। और सेक्शन ट्वेंटी नाइन में ये है कि जो करिकुलम है, करिकुलम और इवैल्यूएशन प्रोसीजर होता है, यानी कि पाठ्यचर्या और ये क्या बोलते हैं मूल्यांकन की जो प्रक्रिया होती है उसको डायरेक्ट टीचर इम्प्लीमेंट करेंगे, इसकी बात की गई है कि वो बना तो दिया गया है लेकिन इम्प्लीमेंट करने का काम, उसको लागू करने का काम टीचर के ऊपर रखा गया है, जिससे इसमें खासकर ध्यान दिया जाता है कि बच्चों का सर्वांगीण विकास हो स-, हो सके, मतलब हॉलिस्टिक डेवलपमेंट हो सके, बच्चों के ज्ञान, अंतःशक्ति, योग्यता का निर्माण हो सके, उनको उनका पूर्णता से फिजिकल और मेंटल दोनों ग्रोथ हो सके, मतलब ऐसा चीज़ें इस हिसाब से करिकुलम डिज़ाइन भी किया गया है और उसको इम्प्लीमेंट कौन कराएगा, टीचर कराएगा। अब यहाँ सेक्शन जो सेवनटीन है इसमें बात की गई है किसी भी तरीके के पनिशमेंट नहीं देना है बच्चों को, ना चाहे वो फिजिकल हो चाहे वो मेंटल हो, तो शारीरिक और मानसिक दंड नहीं दिया जाना चाहिए। यहाँ कुछ सीटिंग अरेंजमेंट मैंने बनाई है, जैसे यहाँ देखिए एक टीचर है तो ये सेमी सर्कल जो अरेंजमेंट है ऐसे करके, यहाँ ये, ये जो बीच में टीचर बैठा हुआ है और इधर से ऐसे गया हुआ है, इधर से ऐसा गया हुआ है। तो ये अरेंजमेंट तब होता है जैसे अगर हमने दो ग्रुप बना दिए हैं, जैसे अंताक्षरी वाले टाइम पे नहीं होता था कि लड़कों का ग्रुप है या लड़कियों का ग्रुप है, तो उसमें क्या होगा, बीच में टीचर बैठा हुआ है और आपस में कंपटीशन चल रहा है दो ग्रुप के बीच में, तब ऐसा अरेंजमेंट होगा। जब बहुत सारे ग्रुप बने होंगे एक्टिविटीज़ को लेकर के तो ऐसा अरेंजमेंट होगा। तो यहाँ से होता है आपका ये वाली यूनिट कंप्लीट। अब हम पढ़ेंगे नेक्स्ट यूनिट जो कि है टीएलएम, जिसमें हम जानेंगे टीचिंग लर्निंग मटेरियल यानी कि शिक्षण अधिगम और सामग्री, ठीक है, शिक्षा अधिगम सामग्री के बारे में पढ़ेंगे, कितने टाइप्स की होती हैं, क्या क्या है, वो सब हम इस वीडियो में जानेंगे। छोटी सी, छोटा सा टॉपिक है, इसको भी कंप्लीट कर लेते हैं। यूनिट सिक्स। अच्छा, अगेन मैंने इसमें आ, वो एक्स्ट्रा पॉइंट पॉजिटिव एस्पेक्ट वाले जो पॉइंट होते हैं वो नहीं रखे, क्योंकि वो जनरली हम लोगों को सीटेड दे करके आए हुए हैं, तो आप लोगों को इतना तो आ, पता ही होता है कि टीएलएम क्या करता है। टीएलएम से ऐसा होता है कि बच्चे अपने ज्ञानेंद्रियों से, अपने सेंसरी जो ऑर्गन हैं उनके थ्रू जब वो कुछ लेता है तो वो रिलेट करता है, कॉन्टेक्स्ट में चीज़ों को याद करता है कि हम हमने ये मटीरियल देखा है, उससे रिलेटेड वो और जो कॉन्सेप्ट है उनको आसानी से सीख लेता है, ठीक है। टीएलएम क्या, टीएलएम कहीं ना कहीं उनके अंदर इंटरेस्ट पैदा कर देंगे ना। डिफरेंट टीएलएम में कई जैसे ऑडियो विजुअल एड्स हो गए, ऑडियो एड्स हो गए, इस तरीके से प्रोजेक्टेड मटेरियल हो गया, तो ये सारे क्या करते हैं बच्चों को को इंटरेस्ट पैदा करते हैं, उनको मज़ा आता है सीखने में इनसे, तो इसीलिए यहाँ पे टीएलएम का यूज़ किया जाता है। तो ये बेसिक पॉइंट तो मैंने नहीं लिखे हैं, केवल फैक्ट वाले पॉइंट जो कि जनरली नहीं पता होते हैं उनको मैं डालने की कोशिश कर रही हूँ इस वीडियो में। तो पहला पॉइंट है, टीएलएम से नए कॉन्सेप्ट को सीखना आसान हो जाता है, किसी भी अवधारणा को सीखना आसान हो जाता है क्योंकि वो संदर्भ में बच्चे सीखते हैं। अब यहाँ पे पियाजे के अनुसार, जीन पियाजे के अनुसार ग्यारह बारह की आयु तक, मतलब मैक्सिमम बारह बारह वर्ष तक बच्चे जो मूर्त स्थूल वस्तुएं होती हैं यानी कि कॉन्क्रीट ऑब्जेक्ट होते हैं जो उनके सामने प्रत्यक्ष हैं, उनको ज्ञानेंद्रियों से सीखने से उनको जब अपने जो सेंसरी ऑर्गन होते हैं लाइक आँख, नाक, कान, मुँह, तो ऐसे करके, सॉरी टंग, तो इनके द्वारा क्या करता है वो अपने कॉग्निटिव डेवलपमेंट को विकास कर देता है, मतलब उनके संज्ञानात्मक विकास में मदद करते हैं। अब सात से बारह की जो एज होती है वो पियाजे में मूर्त संक्रियात्मक अवस्था होती है, यानी कि कॉन्क्रीट ऑपरेशनल स्टेज होती है। इसमें बच्चा टीएलएम से भरपूर सीखता है, क्योंकि अब कहीं ना कहीं ये देखिए कि सिक्स की जब वो इसी एज में तो स्कूल में आएगा ना, तो इस जब प्रारंभिक जो स्टेज होती है, जो एलिमेंट्री स्टेज होती है, प्रा, प्राथमिक जो क्लासेस होती हैं, उनमें टीएलएम का अधिक से अधिक यूज़ किया जाना चाहिए, क्योंकि बच्चों को क्या चाहिए, मूर्त वस्तुएं चाहिए, ठीक है, जो उनके सामने है। वो अमूर्त चिंतन अभी नहीं कर पाते हैं। अमूर्त चिंतन कब करेंगे, इसके बाद वाली जो स्टेज आती है जिसको एब्स्ट्रैक्ट ऑपरेशनल स्टेज बोलते हैं या फिर अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था, औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था बोलते हैं, तो वो उस स्टेज में करता है। तो यहाँ पे तो करता नहीं है, तो यहाँ टीएलएम से भरपूर मात्रा में सीखेगा। अब यहाँ फिर से एक बात कर दी गई है सी सी एस आर, ये शॉर्टकट है। सी सी एस आर का मतलब इस स्टेज में क्या, किस चीज़ का विकास हो जाता है, कंजर्वेशन यानी कि संरक्षण का। बच्चे अब संरक्षण करना सीख गए हैं कि अगर एक गिलास में पानी है और उसको अगर हमने किसी प्लेट में डाल दिया तो क्या होगा, पानी उतना ही है, ठीक है, पानी उतना है जब तक कि हम उसमें कुछ मिलाते नहीं हैं, कुछ एक्स्ट्रा नहीं डालते हैं या उसमें से कुछ निकालते नहीं हैं। तो ये कंजर्वेशन का जो प्रोसेस होता है वो समझ जाता है बच्चा इस स्टेज में। क्लासिफिकेशन करने लगता है, मतलब क्लासीफाई करने लगता है रंगों के अक-, आ, के आधार पर, जो उनके साइज़ है उनके आधार पर करने लगता है। सीरियलाइजेशन यानी कि श्रेणी क्रम में लगा देता है, अगर मान लीजिए सबसे बड़ा उससे छोटा उससे छोटा उससे छोटा, ऐसे करके मतलब सीरीज़ में चीज़ों को लगाने लगेगा। और रिवर्सिबिलिटी का गुण, बच्चा रिवर्सिबिलिटी को भी सीख लेता है। I think इसको वृत्तक्रम, मुझे याद नहीं आ रहा, लेकिन वृत्तक्रम करके कुछ ऐसा बोलते हैं, तो रिवर्स कर लेता है, मतलब रिवर्स में ही चीज़ें सीख लेता है कि अगर उसको पता है कि फाइव प्लस थ्री ऐड होगा तो आठ बनेगा, तो आठ में से तीन घटाया जाएगा तो पाँच आएगा, तो इस तरीके से वो करने लगता है। अमूर्त तर्क नहीं विकसित होता है। अगेन एब्स्ट्रैक्ट जो थिंकिंग होती है, जो हाइपोथेसिस है, वो सब नहीं कर पाता इस स्टेज में। तो यहाँ पे यदि और तब के उत्तर नहीं देता है। तो एक चीज़ याद रखिएगा कि इस स्टेज में क्या होता है, बच्चे जो कॉन्क्रीट ऑपरेशनल स्टेज होती है इसमें यदि और तब, जैसे अगर क्वेश्चन कर दिया जाएगा अगर यदि बिल्ली के पंख होते तब क्या होता, तो उस ऐसे अमूर्त वो चिंतन कर ही नहीं सकता, वो सोचता ही नहीं है, उसका आंसर ही नहीं देगा। मैक्सिमम रिसर्च में ये पाया गया था, ठीक है। अब यहाँ पे टीएलएम के बारे में बात करते हैं। टीएलएम की डेफिनेशन क्या है? कोई वस्तु जिसका उपयोग शिक्षण और अधिगम को सुविधाजनक बनाने के लिए किया जाता है उसको टीएलएम कहते हैं। मतलब लर्निंग प्रोसेस को कंफर्टेबल बनाने के लिए किया जाता है उसको टीएलएम बोलते हैं। मटीरियल हिंदी में बोलेंगे शिक्षण अधिगम सामग्री। ये इसके कई टाइप्स हैं, जैसे अभी यहाँ इन्होंने दो टाइप ये बताए कि वास्तविक वस्तु और तैयार शिक्षण साम-, अधिगम सामग्री। मतलब वास्तविक वस्तु जो आपके आसपास है, रियल ऑब्जेक्ट, जैसे पेड़ पौधे ना, जो सामने प्रत्यक्ष हैं, तो वो रियल ऑब्जेक्ट हो गए। अब तैयार वस्तु में क्या आ जाएगा? तैयार वस्तु में जो डेवलप किए गए हैं, अब डेवलप दो तरीके से होंगे, या तो उनको बाज़ार से खरीद के लाया जाएगा, जैसे मैप हो गए, ग्राफ हो गया, है ना, ये सारी चीज़ें क्या हो गई, बाज़ार से खरीद के, लेकिन बनाई तो गई है ना, पहले तो नेचर में थी नहीं, तो वो बाज़ार से खरीद के लाई जाती हैं। या फिर दूसरा जो इसी का एक दूसरा टाइप है जिसमें विद्यार्थियों की हेल्प से कोई चीज़ तैयार की जाती है, ठीक है। तो ये आपके हो जाते हैं टीएलएम के दो टाइप। अब टीएलएम के और भी टाइप हैं, जैसे कि श्रव्य सामग्री, दृश्य सामग्री और दृश्य श्रव्य सामग्री। ऑडियो एड, ऑडियो एड जिसमें सिर्फ सुन के, सुन के मतलब बच्चों को सिखाया जाता है, जैसे रेडियो, कैसेट, सीडी प्लेयर हो गया। विजुअल में दिखा करके black board, chart, graph, film strips, slides हो गया। और ऑडियो विजुअल जिसमें दोनों काम होते हैं, जैसे टेलीविज़न, फिल्म, कंप्यूटर, तो इनके द्वारा बच्चों को ईजिली तरीके से सिखाने में, अधिगम कराने में हेल्प की जाती है। अब नेक्स्ट और भी टाइप है, ये टाइप नेक्स्ट होता है कि प्रोजेक्टेड और नॉन प्रोजेक्टेड। ये इंपॉर्टेंट है, ये याद रखिएगा, क्योंकि प्रोजेक्टेड क्या होता है, जैसे जिसको आप प्रक्षेपित करते हो, जैसे मूवी है तो मूवी वो स्क्रीन पे आएगी। और एपीडियास्कोप, तो ये नाम याद रखिएगा, मान लीजिए आ गया कि ये क्या है, ये कौन से टाइप का टीएलएम है, तो ये आपका प्रोजेक्टेड टीएलएम है।
मैजिक लालटेन हो गया, माइक्रो प्रोजेक्टर हो गया, एलसीडी प्रोजेक्टर हो गया, ये प्रोजेक्टेड टीएलएम के एग्जाम्पल होते हैं। अब नॉन प्रोजेक्टेड में क्या आ जाएगा, जैसे चॉक बोर्ड हो गया, बोर्ड, फेल्ट बोर्ड हो गया, बुलेटिन बोर्ड हो गया, फोटोज़ हो गया, पोस्टर हो गया, मैप्स हो गया, चार्ट हो गया, globe specimen, text book illustration हो गया। जितना मैंने इंग्लिश में लिखा है उसको एज it is mind में रखिएगा। दो चार बार, दो चार बार वीडियो देखेंगे तो आपको खुद ही ये सारी बातें मतलब आपको याद हो जाएगा कि अगर ऑप्शन में देखेंगे तो आसानी से आप ट्रिक टिक कर देंगे कि हाँ ये प्रोजेक्टेड है या नॉन प्रोजेक्टेड है। और थर्ड आता है अनुभव आधारित यानी कि एक्सपीरियंशियल एड। ये इसमें अनुभव बच्चे एक्सपीरियंस करते हैं, तो फील्ड ट्रिप पे, भ्रमण पे ले जाया जाएगा उनको, एजुकेशन टूर्स पे ले जाया ले जाया जाएगा, मतलब आ, किसी इंस्टीट्यूट में ले जाया जा रहा है वहाँ पे। और विजिट टू इंस्टीट्यूशन, इंस्टीट्यूशन में आ, जैसे मान लीजिए पुलिस स्टेशन है, हॉस्पिटल है, यहाँ सब ले जा करके उनको वो एक्सपीरियंस दिया जा रहा है। और ऑब्जर्विंग एक्सपेरिमेंट है, जहाँ पे अवलोकन कर रहे हैं बच्चे, जहाँ पे प्रदर्शन कर रहे हैं बच्चे, तो ये सारे जो ऐड होते हैं, जो मटेरियल है वो किस में आता है, एक्सपीरियंशियल एड्स में आता है। नेक्स्ट है प्रारंभिक विद्यालयों में टीएलएम को खरीदने और विकसित करने के लिए एसएसए धन उपलब्ध कराता है। जो प्रारंभिक एलिमेंट्री स्कूल्स होते हैं उनमें जो टीएलएम खरीदने के लिए, विकसित करने के लिए सर्व शिक्षा अभियान की तरफ से पैसा आता है। टीएलएम का मैनेजमेंट कैसे होता है, तो तीन स्टेजेस में होता है। पहले तो एकत्रीकरण होता है, विकास करना, एकत्रीकरण मतलब उसको स्टोर करना, इसको इकट्ठा करना। और इकट्ठा कैसे करना है, जैसे कुछ पॉइंट है वो जनरली आप ऑप्शन में देखेंगे तो क्लियर कर लेंगे। जैसे अगर ये होता है कि क्लासरूम जब भी स्टार्ट करते हो, जब ये सेशन एकेडमिक सेशन स्टार्ट होता है तो उससे पहले आपके पास टीएलएम हो जाने चाहिए, पहले से व्यवस्था कर लेनी चाहिए, हर क्लास के पहले उससे रिलेटेड टीएलएम होना चाहिए आपके पास। तो ये सारी चीज़ें बेसिक हैं, इसीलिए मैंने वो नहीं लिखा। यहाँ शॉर्टकट में बस इतना समझिएगा कि एकत्रीकरण करना क्लासरूम से पहले या फिर पूरे सेशन से पहले आपके पास एक स्टोर होना चाहिए। उसका विकास करना, डेवलप करना कि अगर नहीं है तो आप उसको बनाओगे। क्लास एक्टिविटी शुरू करने से पहले व्यवस्था कर लेना, पहला स्टेप ये होता है टीएलएम मैनेजमेंट का। दूसरा स्टेप होता है कि क्लास एक्टिविटी के दौरान उसका उपयोग करना, उसका ढंग से उपयोग किया जा रहा है। तो वहाँ पे एक बुक में एक बहुत अच्छी लाइन दे रखी थी कि कोई भी टीएलएम बहुत अच्छा नहीं होता, मतलब अच्छा भी नहीं होता, बुरा भी नहीं होता, उसका जो यूज़ होता है वो उसे अच्छा बनाता है। अगर उसका हम यूज़ ढंग से कर रहे हैं तो उससे बेस्ट आउटकम मिल सकता है। तो ये लाइन वहाँ पे ऐसी लिखी हुई थी तो मुझे काफ़ी अच्छी लगी है कि टीएलएम क्या होता है कि टीएलएम का यूज़ हमें ढंग से करना है क्लास एक्टिविटी के दौरान। क्लास एक्टिविटी के बाद उसका उचित रख रखाव। अब उचित रख रखाव का मतलब है कि टीएलएम का एक कोना होना चाहिए। अब कोना का मतलब है कि ये दो केस में दो तरीके से हो सकता है। तो क्लास में ही एक कॉर्नर है, वहाँ पे टीएलएम सारे रखे हुए हैं, या फिर क्लास के पास में ही कोई रूम है वहाँ पे टीएलएम सारे रखे गए हैं, ताकि वो ईजिली अवेलेबल हो सके जब उन्हें ज़रूरत लगे। और अच्छा, टीएलएम को रखने के लिए बहुत ऊंचाई पे ना रखा जाए, मतलब इतनी ऊंचाई हो कि बच्चे आसानी से उसे पा लें और रख लें, अगर यूज़ करने के बाद उसे रख लें, ठीक है। तो बच्चों के अकॉर्डिंग इसकी व्यवस्था करनी है। अब नेक्स्ट है जो टेक्स्ट बुक होती हैं वो भी एक टीएलएम के रूप में ही होती हैं। तो टेक्स्ट बुक जो मुख्य स्रोत मानी गई हैं एज अ टीएलएम शिक्षण अधिगम सामग्री, और अधिकतर विद्यालयों में ये एकमात्र साधन भी हैं। मतलब मैक्सिमम स्कूल में अब तो थोड़ा चेंज हो रहा है कि अब टीचर बहुत सारे ऑडियो विजुअल एड्स का यूज़ करते हैं, लेकिन अधिकतर स्कूलों में फिर भी देखा गया है कि ज़्यादातर डिपेंडेंसी टेक्स्ट बुक पे ही होती है। एन सी एफ 2005 में एक लाइन बोली गई है कि कोई भी पाठ्य पुस्तक का उपयोग एक संरचनात्मक समझ विकसित करने के लिए, यानी कि स्ट्रक्चरल थिंकिंग विकसित, अंडरस्टैंडिंग विकसित करने के लिए लिखित विचारों, वस्तुओं और व्यक्तियों के सक्रिय संलग्नता के द्वारा किया जा सकता है। मतलब इसका अगर आपको उपयोग करना है तो आप कैसे करोगे कि व्यक्तियों का जो एक्टिव पार्टिसिपेशन हो सके उसके द्वारा आप कर सकते हो। अब यहाँ पे टेक्स्ट बुक से रिलेटेड कुछ विशेषताएं हैं कि टेक्स्ट बुक में होता क्या है कि जितना भी कंटेंट दे रखा होता है वो क्रम क्रम के अनुसार दे रखा होता है कि पहले ये सीखेंगे। जैसे आपने देखा होगा एनसीईआरटी की बुक देखेंगे तो पहले हम लोगों को ऐड सिखाया जाएगा, डिवाइड सिखाया जाएगा, then आप मतलब फिर आगे आप बढ़ते हो मल्टीप्लाई पे, फिर डिवीज़न पे, पहले डिवीज़न नहीं सिखा दिया जाता। तो ये जो क्रम होता है वो उसमें उस टेक्स्ट बुक में होता है। और मूल्यांकन के लिए उसमें गाइडलाइंस दी रखी होती हैं, मतलब इवेल्युएशन के लिए, बच्चों के इवेल्युएट करने के लिए जो एक्सरसाइज वगैरह होती हैं वो सब गाइडलाइन सही दे रखी होती है। पाठ और अभ्यासों के माध्यम से विद्यार्थियों को डाइवर्स थिंकिंग के अवसर प्रोवाइड किए जाते हैं, यानी कि उनको प्रेरित करता है। अगर क्लास में कोई एक्सरसाइज जो उसी बुक में, बुक के एंड में या फिर बुक के साथ में जो प्रश्नोत्तर होते हैं, उससे बच्चा क्या करता है कि तुरंत ही कुछ ऐसा डिफरेंट सोचने के लिए भी प्रेरित होता है। अब कुछ अन्य स्रोत देख लेते हैं टेक्स्ट बुक के अलावा। पुस्तकालय हो गया, लाइब्रेरी हो गया, न्यूज़पेपर, मैगजीन्स हो गए, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, विद्यालय के भीतर और बाहर क्रियाकलाप, यानी कि विद्यालय के अंदर भी हो रहा है एक्टिविटी एंड बाहर भी जब आप फील्ड विजिट पे ले जाते हो, स्थानीय संस्थानों का भ्रमण यानी कि लोकल जो इंस्टीट्यूशन है उनमें विजिट पे ले जाते हो, स्थानीय बाज़ार यानी कि लोकल जो मार्केट है और वर्कशॉप है वहाँ पे विजिट पे ले जाते हो। तो ये क्या है, ये कहीं ना कहीं एक सोर्स ही तो है सीखने का। तो ये सारे पॉइंट आपके यहाँ से होता है आपका चैप्टर ख़त्म। I hope आपको समझ में आया होगा। और पहले वाली वीडियोज़ अगर आपने नहीं देखी तो बिल्कुल देख लीजिएगा, क्योंकि जो 501, 506 एंड 502 ये बहुत इंपॉर्टेंट जो कोर्स है, ये आपको जनरली सारे टीचिंग एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन देखने को मिलते ही मिलते हैं। तो देख लीजिएगा और काफ़ी मेहनत करती हूँ तो शेयर कर दीजिएगा। और thank you.